नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे सिंगल phase three phase submersible motor के कुछ पार्ट के नेम। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक लास्ट तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहला पार्ट है मोटर का स्टेटर। जी हाँ दोस्तों, स्टेटर जिसके अंदर स्लॉट बने होते हैं, तो यह स्टेटर है। उसके बाद बात करते हैं हम स्टड की, जो मोटर को कसने के काम आते हैं, इसको नट भी बोलते हैं। उसके बाद आता है दोस्तों लॉक रिंग। लॉक रिंग का कार्य है स्टड रिंग को पकड़ के रखना, कस के रखना, रोक के रखना। तो यह अगला पार्ट स्टड रिंग है। फिर आता है मोटर का रोटर, यह कॉपर या एल्युमिनियम का होता है। उसके बाद है अपर हाउसिंग, जिसके अंदर दो बुश लगे होते हैं और ऊपर की तरफ केबल निकला होता है, ये अपर हाउसिंग है। उसके बाद आता है लोअर हाउसिंग। यह मोटर के नीचे का हिस्सा है, नीचे का हाउसिंग है, इसके अंदर भी दो बुश लगे होते हैं और इसके ऊपर थ्रस्ट प्लेट चलता है, थ्रस्ट प्लेट रखा होता है, उसके ऊपर कार्बन बेरिंग चलता है, ठीक है। फिर आता है कार्बन बेरिंग, यह थ्रस्ट प्लेट के ऊपर चलता है, यह थ्रस्ट प्लेट है जो कि नीचे के हाउसिंग के ऊपर रखा जाता है। फिर आता है सर्क्लिप लॉक। फिर आते हैं मोटर के बुश। यह बुश पीतल के होते हैं। कई मोटर के अंदर रबर बुश और पीतल के बुश भी देखे जाते हैं, लगाए जाते हैं। यह है टिल्टिंग पैड, यह थ्रस्ट प्लेट ही है। फिर आता है मोटर का बेस, जो कि नीचे का हिस्सा है। फिर आता है मोटर पाइप, जिसके अंदर मोटर का स्टेटर रहता है।